Helle Dosto, तो स्वागत है आपका Gyani Baba Tech चैनल में। दोस्तों कल से ही मेरे पास बहुत सारे मैसेज, बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे दोस्तों कि Earning Ads में आपको अपनी KYC कैसे एक्टिवेट करनी है दोस्तों, और 99 रुपीज़ आपको कैसे पे करना है और ई पिन रिक्वेस्ट आपको कैसे जनरेट करना है। तो दोस्तों आपके हर सवाल का जवाब देने के लिए मैं ये वीडियो लेके आ चुका हूँ। तो मैं जिसमें आपको बताऊंगा कि आपको अपनी KYC कैसे एक्टिवेट करना है। तो दोस्तों पहले मैं आपको शॉर्ट शॉर्ट में बता देता हूँ, फिर इसके बाद आप वीडियो को पूरा देखिएगा जिसमें आपको मैं पूरी अच्छे तरीके से समझाऊंगा दोस्तों। तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं, सबसे पहले आपको अपनी बैंक डिटेल अपडेट करनी है। बैंक डिटेल अपडेट करने के बाद आपको अपने ई पिन मैनेज में जाना है, जहां से आपको अपनी ई पिन रिक्वेस्ट डालनी है। दोस्तों ई पिन रिक्वेस्ट डालने के बाद जैसे ही आपकी ई पिन आ जाती है, आपको KYC एक्टिवेशन में आ जाना है। KYC एक्टिवेशन में आने के बाद आपको अपनी यूज़र आईडी डालना है और ई पिन यहाँ पे ऑटोमेटिक जनरेट हो जाएगा। आपको सबमिट फॉर्म पे करना है। सबमिट फॉर्म पे करने के बाद आपकी आईडी एक्टिवेट हो जाएगी दोस्तों। उसके बाद आप विड्रॉ कर लेंगे। तो दोस्तों आगे की अपडेट पूरी जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए दोस्तों आपको हर एक अपडेट स्टेप बाय स्टेप आपको बताते हैं, आपको सिखाते हैं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए दोस्तों। तो, तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे KYC के लिए 99 रुपीज़ है और एक्टिवेशन चार्ज, और जहां पे आप ए, के पास एक दिन का समय है और 21 आवर का समय है दोस्तों। इसके बाद आप KYC जो फ्री वाले हैं वो नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों आज एक दिन के अंदर आप लोगों को जितना जल्दी हो सके KYC कर लेनी है दोस्तों, जिससे आप अपने पैसे को बहुत ही आसानी तरीके से विड्रॉ कर सकेंगे। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि आपको अपने KYC को कैसे कंप्लीट करना है। सबसे पहले हम लोग आ जाएंगे यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करके, के बाद आपको आ जाना है यहाँ पे, और यहाँ पे आपको दिखेगा यूज़र मैनेज। तो पहले यूज़र मैनेज पे क्लिक करेंगे, अब बैंक KYC को इसमें फिल करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप अपना बैंक KYC डालेंगे। जैसे मेरा बैंक नेम है, मैं अपना बैंक नेम डाल देता हूँ। देखिए मैं दोस्तों मैं यहाँ पे डाल लूँगा। जो बैंक नेम में आपको अपने बैंक का नाम डालना है। तो जैसे मान लीजिए किसी का H D F C bank है तो H D F C bank हो गया दोस्तों। और यहाँ पे अपना नाम डालेंगे और यहाँ पे लेस्ट, लास्ट नेम, फिर अपने बैंक का I F C code डालेंगे। दोस्तों देखिए मेरा I F C code यहाँ आ गया। उसके बाद अपना बैंक अकाउंट नंबर इसमें डालेंगे। उसके बाद सबमिट फॉर्म कर देंगे। जैसे ही आप सबमिट फॉर्म करेंगे आपका यहाँ पे फॉर्म सबमिट हो जाएगा और यहाँ पे बैंक डिटेल फिल हो जाएंगी। उसके बाद दोस्तों आपको आ जाना है ई पिन मैनेज पे। ई पिन मैनेज पे आप दोस्तों जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख जाएगा request e pin. Request e pin पे क्लिक करेंगे दोस्तों, उसके बाद आपको यहाँ पे लिखेगा ई पिन रिक्वेस्ट। आपको अपनी ई पिन रिक्वेस्ट करने के लिए यहाँ पे सेलेक्ट पैकेज करना है। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ज्वाइनिंग पैकेज नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, नाइन्टी नाइन रुपीज़ को आपको पे करना है, उसके बाद आपका विड्रॉ चालू हो जाएगा। तो ज्वाइनिंग पैकेज नाइन्टी नाइन पे क्लिक करेंगे, ई पिन नंबर में एक पिन को वन सेलेक्ट करेंगे जहां पे आपको टोटल अमाउंट 99 दिखा रहा है दोस्तों। और उसके बाद यूटीआर नंबर पे आ जाएंगे। यूटीआर नंबर के लिए आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले आपको यहाँ पे स्कैनर दिख रहा है, स्कैनर को इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों। हाँ जी हाँ दोस्तों, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको आप गूगल पे, यूपीआई, फ़ोन पे और किसी भी पे, पेमेंट से आप इस पे पेमेंट कर दें दोस्तों। जैसे ही आप नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे करेंगे उसका यूटीआर नंबर वहां से कॉपी करेंगे। आपको हिस्ट्री में जाके कॉपी करने के बाद आपको यहाँ यूटीआर नंबर स्लिप पे क्लिक कर देना है दोस्तों। यहाँ पे आप पेस्ट कर देंगे। आप जैसे ही पेस्ट करेंगे उसके बाद पेस्ट करने के बाद आप जो ट्रांजैक्शन किए हैं उसका स्क्रीनशॉट यहाँ पे डाल देंगे चूज़ फाइल करके दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर ट्रांजैक्शन फिल करने के बाद आप यहाँ सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट करने के बाद दोस्तों आपके पास आधे घंटे से एक घंटे के अंदर आपके ई पिन आ जाएगी। दोस्तों यहाँ पे आपको अपना ई पिन रिक्वेस्ट कंप्लीट करने के बाद आपको यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं लिख के आ रहा है KYC एक्टिवेशन। KYC एक्टिवेशन पे आप क्लिक करेंगे, आप यहाँ अपनी यूज़र आईडी डालेंगे। जैसे मैं यूज़र आईडी आपको डाल के दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, मैंने यूज़र आईडी डाल दिया। ये यूज़र आईडी डालने के बाद आप यहाँ नीचे देख सकते हैं ई पिन का बॉक्स आ रहा है। दोस्तों अगर आप ई पिन का रिक्वेस्ट डाल दिए हैं और आपका ई पिन आ गया है तो आपको यहाँ पे ई पिन डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों। यहाँ पे ई पिन ऑटोमेटिक जनरेट हो जाएगी और ई पिन ऑटोमेटिक जनरेट होने के बाद आप सबमिट फॉर्म पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सबमिट फॉर्म पे क्लिक करेंगे दोस्तों आपकी KYC एक्टिवेट हो जाएगी।
दोस्तों मैंने आपको आपकी KYC एक्टिवेट कैसे करनी है उसकी पूरी जानकारी दे दी है। तो दोस्तों अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रहा है तो आप मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में या फिर मेरे टेलीग्राम चैनल पे या फिर मेरे कॉन्टैक्ट नंबर पे आप लोग डायरेक्ट मैसेज करके मुझसे कोई भी दिक्कत होता है पूछ सकते हैं। और आप अगर यूट्यूब पे ये वीडियो देख रहे हैं तो आप कमेंट करिए, कमेंट में आप अपने सारी प्रॉब्लम्स को डालिए, मैं आपके हर एक कमेंट का रिप्लाई दूंगा दोस्तों। तो दोस्तों I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।